हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताने चल रहे हैं टेन प्लस टू के बाद जो हमारा यूथ है उसके अंदर एक बड़ी ख्वाहिश होती है कि उसका एडमिशन किसी नेशनल लेवल के यूनिवर्सिटी में, अच्छे इंस्टीट्यूट में हो जाए और वो अपनी पढ़ाई करके अपने करियर को एक दिशा दे सके। तो इस संबंध में आज हम आपको बताने चल रहे हैं कि कैसे हम उस अच्छे संस्थान तक अपनी पहुंच बना सकें, वो अच्छे संस्थान कौन से हैं, उनमें एडमिशन का क्या क्राइटेरिया है और उसके फॉर्म कब आपको फिलअप करने हैं। ये सारी ज़रूरतें जो किसी अच्छे संस्थान में प्रवेश के लिए होनी चाहिए उसके बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। इस वीडियो को पूरी तरह से देखेंगे, एक एक स्टेप को अच्छी तरह से समझेंगे, जिससे फॉर्म भरने में आपको कोई परेशानी ना हो और साथ ही साथ जो क्राइटेरिया है उसको अच्छी तरह से समझ लेंगे कि क्या क्राइटेरिया वो यूनिवर्सिटी चाहती हैं या ऐसे संस्थान क्या क्राइटेरिया चाहते हैं और उसके लिए कैसे तैयारी की जाए कि आपका एडमिशन उन संस्थानों में सुरक्षित हो सके। तो मित्रों, आपको हम आज ऐसे प्रतिष्ठित परीक्षा के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका नाम है C U E T. C U E T twenty twenty four दो हज़ार चौबीस में कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्ज़ाम जो होने जा रहे हैं उसके लिए प्रक्रिया प्रारंभ होने जा रही है। और जो बच्चे टेन प्लस टू में हैं उनके लिए बड़ा सुनहरा मौका है, वो इस टेस्ट के लिए अपेयर हों, इसके फॉर्म फिलअप करें, इसके तैयारी करें और आने वाले एंट्रेंस एग्ज़ाम में बैठ करके वो अपना प्रवेश अच्छे संस्थान में सुनिश्चित कर सकते हैं। तो C U T twenty twenty four के फॉर्म कब तक आने जा रहे हैं, सबसे पहली बात यह है। सी यू टी की प्रोसेस प्रारंभ हो गई है और फरवरी 2024 में इसके फॉर्म आ जाएंगे। फरवरी 2024 से लेकर के मार्च 2024 के बीच इसके फॉर्म भरने हैं। ऐसे बच्चे जो 2024 में ट्वेल्थ अपीयरिंग हैं वो फॉर्म भर सकते हैं, या जो पहले बारहवीं कर चुके हैं वो फॉर्म भर सकते हैं। और एक बात और बता दें, इस फॉर्म को भरने के लिए कोई मिनिमम एज बार नहीं है। जैसे बहुत सी परीक्षाओं में होता है कि 17 साल से ऊपर हैं तभी आप फॉर्म भर सकते हैं, इस तरह की कोई इसमें प्रक्रिया नहीं है। तो कोई भी बच्चा जो बारहवीं उत्तीर्ण है या बारहवीं में अपीयरिंग कर रहा है 2024 में, वो फॉर्म फिलअप कर सकता है। अब सी यू टी जो एग्ज़ाम है उसको एन टी ए एजेंसी करवाती है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जो राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा है वो इस एग्ज़ाम को करवाती है, जो एक नेशनल लेवल एंट्रेंस एग्ज़ाम है। और ये एग्ज़ाम एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रदान करता है जिससे हर बच्चा अपनी योग्यता के अनुसार अच्छे संस्थान में प्रवेश पा सकता है। तो it is a better opportunity for every youth. आपको एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिलता है और आपको अपनी अपॉर्चुनिटी कैश करने का एक मौका मिलता है। अब इस संस्थान में प्रवेश करने के लिए जो प्रक्रिया होगी, जब फरवरी में फॉर्म आ जाएंगे तो फॉर्म आपको ऑनलाइन मोड में अप्लाई करना है। फॉर्म ऑनलाइन मोड में होगा, एग्जाम ऑनलाइन मोड में होगा, जो एनटीए करवाएगी। फॉर्म भरने की लास्ट डेट आप सब अच्छी तरह समझ लें, फरवरी 2024 से लेकर मार्च 2024 के बीच। एग्जाम कब होगा? एग्जाम इसके होंगे 15 मई से लेकर के 31 मई के बीच। अलग-अलग फेज में एग्जाम होंगे 15 मई से 31 मई 2024 के बीच। भारत ही नहीं, भारत के बाहर भी इसके लिए सेंटर बनाए जाते हैं और लगभग 400 से अधिक शहरों में और विदेशों में भी 24 से अधिक देशों में इसके एग्जामिनेशन सेंटर होंगे। और इस परीक्षा से जो बच्चे चयनित होंगे उन बच्चों को देश की central universities, state universities, deemed universities, private universities में इसके स्कोर के आधार पर एडमिशन मिलता है। तो ऐसे बच्चे जो इन संस्थानों में प्रवेश चाहते हैं, किसी भी स्ट्रीम में, कॉमर्स, साइंस, आर्ट्स, उसमें आप एडमिशन आप कर सकते हैं। अब इसके फॉर्म भरने की जो वेबसाइट है वो क्या है? W W W C U E T dot Samarth dot A C dot in. एक बार वेबसाइट को फिर से सुन लें, W W W dot C U E T dot Samarth S A M A R T H dot A C dot I N. इस वेबसाइट पर जाकर के आप फॉर्म को फरवरी में भर सकते हैं। फरवरी से लेकर के मार्च तक फॉर्म खुले होंगे। फॉर्म को भरने के लिए जो पात्रता है मैंने आपको बता दिया है। अब फॉर्म की फीस क्या होगी, इसमें अलग-अलग सब्जेक्ट के ऑप्शन के अनुसार फीस का क्राइटेरिया भी हर कैटेगरी के लिए अलग-अलग है। जनरली तीन सब्जेक्ट के जो फॉर्म भरे जाते हैं उसके लिए जनरल के लिए सात सौ पचास रुपये, ओबीसी के लिए सात सौ रुपये, एससी और एसटी कैटेगरी के लिए छः सौ पचास रुपये फीस निर्धारित की गई है। और यह परीक्षा जो विभिन्न शहरों में आयोजित की जाती है, इस परीक्षा से लगभग 400 विश्वविद्यालय अपने प्रवेश को फुलफिल करते हैं। तो 400 विश्वविद्यालयों में आपको प्रवेश करने का मौका मिलता है, काउंसलिंग का मौका मिलता है। अपने अनुसार आप उन विश्वविद्यालयों का चयन कर सकते हैं। अब इन विश्वविद्यालयों में अलग-अलग सब्जेक्ट, अलग-अलग जो स्ट्रीम का कॉम्बिनेशन है आपको मिलेगा। फॉर्म भरते समय उसको सावधानी से पढ़ें और उसके अनुसार आप अपने टेस्ट के लिए सब्जेक्ट का चुनाव करें। जो टेस्ट प्रक्रिया होगी वो किस प्रकार की होगी? CUET 2024 का जो एंट्रेंस टेस्ट होगा वो ऑनलाइन मोड में होगा, ऑब्जेक्टिव होगा, तेरह भाषाओं में होगा। आप अपनी क्षेत्रीय भाषा में भी इस टेस्ट को दे सकते हैं। और इसके लिए जो एग्जामिनेशन पैटर्न है, जो अभी मैंने बताया कि वो ऑप्शनल और मल्टीपल चॉइस वाला होगा, उसके तीन सेक्शन होंगे। सेक्शन वन ए और वन बी ये लैंग्वेज का पार्ट है। इसमें पचास क्वेश्चन होंगे, जिसमें से आपको उन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं पैंतालीस मिनट में। दूसरा सेक्शन जो सेकंड सेक्शन है वो डोमेन सब्जेक्ट का होगा, जो आपका मुख्य विषय है। उसमें पचास क्वेश्चन होंगे, उसके भी आंसर आपको 45 मिनट्स में देने हैं। और जो तीसरा सेक्शन होगा वो होगा जीएस का, जनरल नॉलेज का, जनरल अवेयरेंस का, करंट अफेयर्स का, numerical ability and quantitative aptitude, इसके प्रश्न उसमें पूछे जाएंगे। और वो साठ अंक का होगा और साथ ही साथ वो साठ मिनट का समय होगा। तो इस प्रकार कुल मिलाकर के ढाई घंटे की परीक्षा होगी और इस ढाई घंटे की परीक्षा में आपको इन प्रश्नों के उत्तर ऑप्शनल मोड में देने होंगे, जो ऑनलाइन होगा। इस तरह से आप परीक्षा दे करके आप अपना स्कोर अगर अच्छा लाते हैं तो आपको बेहतर से बेहतर संस्थान में बहुत कम खर्च में प्रवेश प्रक्रिया के माध्यम से प्रवेश मिल सकता है। ये प्रक्रिया कब तक पूर्ण होगी? मई में इसके एग्जाम होंगे, पंद्रह मई से लेकर के इकतीस मई के बीच। जुलाई थर्ड वीक तक इसके रिजल्ट निश्चित क्लियर हो जाते हैं। जुलाई थर्ड वीक में इसके रिजल्ट आ जाएंगे और उसके बाद फोर्थ वीक में इसकी काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी और उसके अनुसार आपको अपनी मनचाही यूनिवर्सिटी में या अच्छे इंस्टीट्यूट में जहां आप चाहते हैं वहां एडमिशन मिल सकता है। तो मित्रों, गुड लक।